हेलो एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। अगर आप इंटरनेट पे जाते हो और अगर वहाँ पे आप मोटिवेशनल कोट्स, कोटेशन या कोट्स अगर आप टाइप करते हो तो आपको वहाँ पे बहुत सारे लिस्ट ऑफ थॉट्स मिल जाएंगे, विचार मिल जाएंगे। कई एक विचार ऐसे मिलेंगे जो आपको एक जो विचारक होंगे उनके विचार किसी दूसरे विचारक के तस्वीर के साथ आपको दिख जाएंगे। इलॉन मस्क का कहा हुआ कोटेशन या उनके द्वारा कुछ दिए गए विचार किसी और के साथ आपको वो मिल जाएंगे। तो एग्जैक्टली ये कह पाना थोड़ा मुश्किल है या इनफैक्ट बहुत मुश्किल है कि कौन से विचार को इलॉन मस्क ने दिया था या कौन से विचार को किसने दिया था। जब हम सोसाइटी में रहते हैं तो हम चाहते हैं कि जो हमसे ऊपर लोग हैं उनको हम फॉलो करें। जो लोग सक्सेसफुल हो चुके हैं अपने अपने Domain में, अपने फील्ड में, जो मिलेनियर हो चुके हैं, जो बिलेनियर हो चुके हैं, जो कुछ अचीव कर चुके हैं अपने लाइफ में, अगर वो कुछ भी कहते हैं हमारे सोसाइटी में तो हम उनको सही मानते हैं, हम उनके कहा हुआ जो विचार है उनको हम सत्य मानते हैं। तो इसको इसको कहते हैं रेफरेंस ग्रुप, मतलब जिसको कि हम फॉलो करते हैं, जिसको हम फॉलो करना चाहते हैं, जिसके तरह हम बनना चाहते हैं। अभी जो आपको अपने स्क्रीन पर दिख रहे होंगे इनका नाम है navelli Roy Singham. ये इनिशियली जब मैं इस आर्टिकल को पढ़ रहा था तो मुझे ऐसा लगा था कि ये इंडियन ओरिजिन के हैं, लेकिन नहीं, इनके जो पिताजी हैं, मतलब जो थे, वो श्रीलंका के थे। तो एज़ पर my finding मुझे ऐसा लगता है कि ये इंडियन ओरिजिन के नहीं है, क्योंकि इनके नाम के जो मिडिल नेम रॉय और लास्ट नेम जो सिंघम है, तो इससे ऐसा रिफ्लेक्ट होता है कि ये इंडियन ओरिजिन के हैं। लेकिन मैं दोबारा बता दूं, जहां तक मैंने ढूंढा या जहां तक मेरा जो रिसर्च या सर्च है उससे ये पता है कि इनके जो पिताजी थे वो भी फेमस थे, लेकिन वो श्रीलंका के थे और उनका जो आइडियोलॉजी था वो भी लेफ्टिस्ट आइडियोलॉजी था। हालांकि मेरा कहने का ये मतलब नहीं है कि जिनके आइडियोलॉजी लेफ्टिस्ट होते हैं, जो लेफ्ट होते हैं वो बुरे होते हैं या अच्छे होते हैं। मैं कोई जज नहीं हूँ कि मैं इतना बड़ा फैसला सुना सकूँ। न्यूयॉर्क टाइम्स ने एक इन्वेस्टिगेशन जारी किया जहाँ पे वो कुछ ऐसे लोगों के बारे में वो पब्लिक Domain में उनके बारे में लाए हैं जो चाइना के या chinese propaganda को पूरा दुनिया में फैलाते हैं, including India, including South Africa, including बहुत सारे जो आपके अफ्रीकन कंट्रीज़ हैं। अब क्योंकि ये ऑलरेडी एक फेमस पर्सनैलिटी है, ऑलरेडी वो मिलीनियर है, ये कुछ सोशल एक्टिविटीज़ करते हैं, उसके बाद उस सोशल एक्टिविटीज़ को फिर अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे प्रेजेंट करते हैं, दिखाते हैं दुनिया को, और वहाँ से फिर वो कुछ अपने जो विचार है उस विचार को रखते हैं इनडायरेक्टली और डायरेक्टली। जो चाइना जो चाइना के जो विचार है उसको ये प्रमोट करते हैं। कितनी बारी नाम लेके प्रमोट करते हैं, कितनी बारी बगैर नाम लेके प्रमोट करते हैं। बीते कुछ सालों में ऐसा देखा गया है कि जो चाइना है, जो चाइनीज़ गवर्नमेंट है, वो बहुत बड़े पैमाने पे एक ह्यूज स्केल पे दुनिया के ऊपर स्पाइंग करते हैं।
चाहे वो यूएसए हो गया, चाहे वो इंडिया हो गया, चाहे वो यूके हो गया। आज हम हैं सेवेंथ ऑफ अगस्त 2023 में, बीते रोज़ यानी कि सिक्स अगस्त को जो यूके के जो लॉ मेकर्स हैं उनका एक बहुत ही बड़ा कंसर्न है। कंसर्न ये है कि वो थोड़े से रिलेक्टेंट हैं इलेक्ट्रिक व्हीकल्स जो चाइना से मैन्युफैक्चर होता है उसको अपने देश में मंगाने के लिए। उनको ऐसा लगता है या उनके पास ऐसे रिपोर्ट्स हैं जो रिपोर्ट्स ये सजेस्ट करते हैं कि चाइना उस इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का इस्तेमाल जो लोग हैं यूके में उसको मॉनिटर करेंगे, उनके जो डेली लाइफ है उनको मॉनिटर करेगा तो करेगा तो इन इन अ वे वो डेटा कलेक्शन करना चाहता है। और जो चाइनीज़ गवर्नमेंट है ये बहुत ही बड़ा अमाउंट स्पेंड करता है, खर्च करता है डेटा कलेक्शन के ऊपर। जब आपके देश का इंफॉर्मेशन जब दूसरे देश के पास रहता है तो इससे बड़ा डेंजरस और कुछ भी नहीं होता है किसी देश के लिए। ये एक हो जाता है टेक वॉरफेयर इसे कहते हैं। अब जिस तरीके से न्यूयॉर्क टाइम्स ने आ, मिस्टर सिंघम के बारे में बताया है, जिस तरीके से ये जो अपने विचार हैं अलग-अलग प्लेटफॉर्म से स्पेंड अलग-अलग प्लेटफॉर्म से स्प्रेड करते हैं, चाहे वो इंडिया है, चाहे चाहे वो साउथ अफ्रीका है, चाहे वो अलग-अलग और भी देश हैं। चाइना का एक इनिशिएटिव जिसे कहते हैं कि बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव, इसमें क्या है कि चाइना अलग-अलग देशों के थ्रू रोड के जो नेटवर्क है उसे डेवलप कर रहा है। उसमें एक पार्टी आपका पाकिस्तान भी है। कितनी बार ऐसा हुआ है कि जो चाइनीज़ गवर्नमेंट है वो किसी पॉलिटिकल पार्टी या किसी पॉलिटिकल पार्टी के किसी लीडर्स को वो सपोर्ट करते हैं, उसे चुनाव लड़वाते हैं, उसे फंड देते हैं और उसे जीत के लाते हैं। अब आप एक रियल लाइफ सिचुएशन को देखिए और समझिए। आप जैसे मैं अगर खुद का बताऊं तो मैं एक इंडियन हूं। अगर मैं भारत के बारे में अगर कुछ अच्छा बोलता हूं तो लोग उस बात को तो लोग उस बात को नहीं लेंगे, नहीं मानेंगे। क्यों? क्योंकि उनको ये उनको ये पता है कि ये बाय डिफ़ॉल्ट इंडियन है तो वो इंडिया के बारे में वो तारीफ़ ही करेगा। लेकिन जस्ट इमेजिन करें आप कि अगर कोई यूएस का एक बहुत बड़ा बिजनेसमैन, बिलेनियर कह लें, या यूके का एक कोई बहुत बड़ा बिजनेसमैन अगर भारत के बारे में अगर कुछ अच्छा कहता है तो हम उसके जो कहा हुआ जो स्टेटमेंट है उसको काफ़ी अच्छे तरीके से या काफ़ी पॉजिटिव तरीके से लेते हैं। क्योंकि एक तो वो हमारे देश का नहीं है, इसलिए हम ये एक्सपेक्ट नहीं करते हैं, कहीं ना कहीं हमारे दिमाग में हम ये एक्सपेक्ट नहीं करते कि वो इंडिया के बारे में अच्छा बोलेगा। तो इसी तरीके से जो चाइना है, जो चाइनीज़ गवर्नमेंट है, जो शी जिनपिंग है, वो अलग अलग देशों में आइडेंटिफाई करते हैं जो वहाँ के सक्सेसफुल लोग हैं। उसमें से आपके लेक्चरर्स भी होते हैं, टीचर्स भी होते हैं, स्पोर्ट्समैन भी होते हैं, बिजनेसमैन भी होते हैं। उनको वो फंड देता है और स्लोली एंड ग्रेजुअली जो चाइना का जो उपदेश है, जो उसका जो उसका डीएनए है या जो उसके विचार है, उस विचार को वो अलग अलग प्लेटफॉर्म से प्रमोट करते हैं, करवाते हैं।
कुछ एक ग्रुप है जैसे कि no cold war, US anti war group, cold pink group, ये सब कुछ वैसे ग्रुप है ना जो किसी टाइम पे जो चाइना का अपने जैसे लोगों के ऊपर ये ये एट्रोसिटीज़ करते हैं, जैसे कि चाइना में जो विगुर मुस्लिम रहते हैं उनके ऊपर जिस तरीके से गवर्नमेंट ऑफ चाइना एक कंसंट्रेशन कैंप में उनको डाल रखा है, तो ये सब ग्रुप किसी टाइम पे चाइनीज़ गवर्नमेंट के बारे में उनका जो प्रोपोगंडा है उसके बारे में बोलते थे। लेकिन रिसेंटली ऐसा देखा गया है ना, और इस चीज़ को प्रूव भी किया न्यूयॉर्क टाइम्स के इन्वेस्टिगेशन में कि बीते कुछ सालों से ये सब जो ग्रुप है वो चाइना के सपोर्ट में उतर गए हैं या इन अ वे चाइना को एक पॉजिटिव तरीके से दिखाते हैं। ये तो रह गया तकरीबन ग्लोबल ग्लोबल बात। अब हम आते हैं इंडिया पे। इंडिया में एक न्यूज़ पोर्टल देखा होगा आपने भी यूट्यूब पे, जिसका नाम है news click के नाम से ये है, इनका एक वेबसाइट भी है। इसमें क्या है ना कि ये इनडायरेक्टली थोड़े से माइल्ड वर्जन में ये वीडियोस बनाते हैं जहाँ पे वो इंडिया को कंपेयर करते हैं चाइना के साथ। या आप इमेजिन करें कि एक सिचुएशन, जस्ट हाइपोथेटिकल सिचुएशन ले लें आप, जहाँ पे इंडिया पाकिस्तान के बीच में क्रिकेट मैच चल रहा है और इंडिया किसी कारण से हार जाता है। क्योंकि इंडिया एक बहुत ही कॉम्प्लेक्स कंट्री है, हेट्रोजीनियस कंट्री है, इसलिए जो हमारे प्लेइंग 11 में होते हैं वो अलग अलग रिलीजन के बिलोंग करते हैं। तो अगर कोई ऐसा प्लेयर रहा जो लास्ट ओवर किया और उसके ओवर में थोड़ा एक्सपेंसिव हो गया, 20-22 रन निकल गया और इंडिया हार गया, तो उस जो बॉलर रहेगा ना उसके रिलीजन को टारगेट किया जाएगा। अब प्रॉब्लम यह है कि जो हम लोग हैं, जो इंडियंस जो है ना, वो भी इन सब प्रोपेगेंडा को समझ नहीं पाते हैं। अब हम भी क्या करते हैं कि यूट्यूब पे जा यूट्यूब के जो कमेंट सेक्शन होते हैं वहाँ पे जाके हम उस प्लेयर के जो रिलीजन को टारगेट करना शुरू कर देते हैं। और जो ऐसे जो न्यूज़ पोर्टल वाले होते हैं वो यही सब करते हैं या करवाना चाहते हैं। तो अगली बार जब कभी भी हम जब सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे जाएँ, जब कभी हम कमेंट करें तो मेक श्योर करें कि हमारा जो कमेंट है वो बहुत ही मतलब एक अच्छे तरीके से हम कमेंट करें, ना कि हम नेगेटिव तरीके से कमेंट करें। हमारा कोई भी कमेंट, जैसे कि अभी जो गुरुग्राम के आसपास नूह में जो वायलेंस हुआ है, जिस तरीके से मणिपुर में वायलेंस हुआ है, नो डाउट कि ये जो वायलेंस हुआ है बहुत ही गलत हुआ है, ये नहीं होना चाहिए था। लेकिन फिर भी जिस तरीके से जो ये सब एंटी सोशल एलिमेंट है, जिस तरीके से इसको प्रमोट करेंगे, जिस तरीके से वो प्रोपेगेंडा वीडियोस को बनाएंगे, जो और अलग अलग रिलीजन के लोग हैं वो भी उस प्रोपेगेंडा वीडियो को देख के वो भड़क जाएंगे और भड़कने के बाद फिर आपस में और लड़ेंगे, जिससे कि जो हमारा इंटरनल सिक्योरिटी है उस इंटरनल सिक्योरिटी को थ्रेट पहुंचे। अब क्या होता है कि जैसे कोई भी देश है, इनफैक्ट चाइना ही अपने देश में वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, लेकिन उसे क्या होता है ना कि उसे एक आर्मी बिल्ड करना होता है जो अलग अलग देशों में, जिसको कि हम कहते हैं स्लीपर सेल। तो ये चाइनीज़ गवर्नमेंट का कहना है कि we must strengthen the building of overseas patriotic force, cultivate and expand the strength of those who know China and are willing to be friend, and promote exchange and mutual learning of Chinese and foreign culture and civilization. जहाँ तक मैं समझ पाया हूँ ना, दुनिया के जितने भी जो सिविलाइजेशन है वो सच में अपने आप में ग्रेट हैं या ग्रेट थे।
उसका अगर आप कंपैरिजन करते हो ना, जैसे कि सपोज दैट अगर आप मेसोपोटामियन मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन का अगर आप इंडियन या तो हड़प्पा के साथ अगर आप कंपेयर करते हो तो ये कंपैरिजन ही गलत हो जाता है। आप समझिए इस चीज़ को कि दोनों का जो टाइम पीरियड है वो अलग है, ज्योग्राफिकल लोकेशन है वो अलग है, रिक्वायरमेंट अलग है। तो जब दो चीज़ें कम्प्लीटली अलग होता है तो उसमें कंपैरिजन का तो कहीं से कोई सवाल ही नहीं बनता है। एक जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है ना कि जब भी हम किसी इन्फ्लुएंसर को या जब कभी हम किसी मोटिवेशनल स्पीकर को हम सुने, देखें या पढ़ें तो हम मेक श्योर करें ना कि मतलब अब ऐसा नहीं होना चाहिए ना कि उस बंदे को हम मतलब एग्जैक्टली आंख बंद करके वो जो कह रहा है उसके हम कहा हुआ चीज़ को मान लें, क्योंकि ऐसा सोसाइटी में होता है कि जो लोग सक्सेसफुल होते हैं लोग उसको मतलब आंख बंद करके मान लेते हैं। जैसे कि जो एडवर्टीज़मेंट था, बहुत सालों तक एक कंपनी थी फेयर एंड लवली नाम की, वो इंडिया में बेवकूफ़ लोगों को बनाते रहें। जो बॉन्ड बीटा वगैरह हो गई, ये फॉल्स क्लेम करते रहें, इतना एडवर्टीज़मेंट ये करते हैं सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे कि हमें भी ऐसा लगता है कि जो इनका क्लेम है वो क्लेम इनका सही है। एग्जैक्टली कुछ ऐसा ही कहना या एग्जैक्टली कुछ ऐसा ही करना है जो चाइनीज़ गवर्नमेंट के जो प्रोपेगेंडा वाले होते हैं उनका भी, वो इतना ज़्यादा यूट्यूब पे इन्वेस्टमेंट कर देंगे, इतना ज़्यादा वो अपने जो वीडियोस होता है उसको वो प्रमोट करेंगे कि जाने अनजाने में हम भी ये मान बैठते हैं कि वो जो कह रहे हैं, वो जो कर रहे हैं वही सही है। क्योंकि अभी भी जो इंडिया में जो लोग हैं वो अपने विचार को सुना हुआ, सुने हुए बातों पे अपना वो विचार को बनाते हैं। तो आई होप कि मैं इस वीडियो में कुछ पॉजिटिव समझा पाया हूँ। अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी रह गई है तो मैं उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ। अगर आपके पास कोई सजेशन, कोई सुझाव है तो वो मुझे आप ईमेल करके बता सकते हैं। If you like the video please like, follow and subscribe it. See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Goodbye. Take care.